हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel cooking with Archu में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं मूंगफली मसाला नमकीन, जो खाने में बहुत ही tasty होता है और बरसात का मौसम है तो इस समय तो खाने का मन सबका करता है, कुछ tasty हो, चटपटी सी हो तो इसको बनाया जाए। तो ये नमकीन आप बनाकर ज़रूर खाइएगा, एकदम बाज़ार जैसा ये बनकर तैयार हुआ है। तो इस तरीके से आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही अच्छा बनेगा। और ये खाने में तो इतना बढ़िया लगता है कि आप एक बार इसको बना लेंगे तो आप इसको कई दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, खा सकते हैं। अगर आप सुबह सुबह इसको बनाकर चाय के साथ खाइए तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसके लिए मैंने लिया है एक बड़ा सा बाउल। तो अब हम इसमें डाल देते हैं मूंगफली दाना। तो एक कटोरी मैंने मूंगफली का दाना लिया है, ये कच्ची मूंगफली का दाना है, तो आपको कच्चे मूंगफली दाने से इसको बनाना है। तो इसको मैंने पहले से ही देख लिया था, जो ख़राब दाने थे उसको मैंने निकाल दिया है। तो आपको ख़राब जो दाना होगा उसको निकाल देना है, इसको अच्छे से देख लेना है आपको। तो इसके लिए मैंने सारे मसाले निकाल लिए हैं। तो इसमें हम डालेंगे चाट मसाला, गरम मसाला, काश्मीरी मिर्च और ये लाल मिर्च पाउडर है, धनिया पाउडर और ये येलो कलर है, इसमें हम डालेंगे कलर आने के लिए। तो थोड़ा सा मैंने लिया है काली मिर्च पाउडर और काला नमक और ये सफ़ेद नमक है और ये थोड़ी सी हींग मैंने लिया है इसमें डालने के लिए। तो सारे मसाले को हम इसमें डाल देंगे। तो इस मसाले को डालने से बहुत ही चटपटी बनती है, तो आप इस तरीके से बनाइएगा ज़रूर एक बार अपने घर पे। तो इसमें हम सारे मसाले डाल देंगे। तो धनिया पाउडर मैंने डाल दिया, लाल मिर्च पाउडर इसमें डाल देते हैं। तो जितना तीखा आपको खाना है उतना आप लाल मिर्च पाउडर ले सकते हैं। तो इसमें मैंने थोड़ा सा लिया है और इसको हम बाद में भी डालेंगे लाल मिर्च पाउडर को, तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा लिया है। तो अब हम थोड़ा सा नमक इसमें निकाल लेते हैं। तो ये ज़्यादा लग रहा था इसीलिए हम निकाल रहे हैं, क्योंकि इसमें हम बाद में भी थोड़ा सा काला नमक डालेंगे तो इसीलिए ज़्यादा हो जाएगा, तो थोड़ा सा हम निकाल देंगे जितना मैंने निकाल लिया है। अब हम सारे मसाले को इसमें डाल देते हैं। तो सारा मसाला डालने के बाद इसको हम मिक्स कर लेंगे एक चम्मच से। तो पहले हम ऐसे मिक्स कर लेते हैं, लेकिन ये सूखा है तो सारा मसाला नीचे ही रह जाएगा, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो थोड़ा सा पानी डालकर इसमें हम मिक्स कर लेंगे। तो इसमें हम दो चम्मच पानी डाल देते हैं। तो पानी को डालकर इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सारे मसाले जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएं तब इसको हम कुछ देर के लिए रख देंगे। तो अच्छे से आपको बराबर से इसको मिला लेना है। तो इसको मिलाने के बाद इसमें हम डालेंगे बेसन। तो पहले हम इसको अच्छे से मिला लेंगे, उसके बाद हम डालेंगे। तो देखिए सारे मसाले मिक्स हो गए हैं। तो अब हम इसको पाँच मिनट के लिए रख देंगे, उसके बाद हम इसमें बेसन मिलाएंगे। तो अब हम बेसन मिला देते हैं इसमें। तो एक कटोरी में मैंने बेसन ले लिया है। तो ज़रूरत के हिसाब से हम बेसन को मिलाएंगे, पहले हम पूरा बेसन नहीं डालेंगे। तो इसमें हम डाल देते हैं दो चम्मच बेसन।
और बेसन को डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा चावल का आटा। तो मैंने चावल का आटा थोड़ा ले लिया है। इसे डालने से बहुत ही कुरकुरा रहता है, इसीलिए हम थोड़ा सा डाल देंगे। तो इसमें हम एक चम्मच चावल का आटा डाल देते हैं। तो पहले हम इतना डालकर मिक्स कर लेंगे, उसके बाद अगर कम लगेगा तो थोड़ा सा और डाल देंगे। तो पहले हम इसको मिक्स कर लेते हैं। तो पहले ऐसे ही हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सूखा लगेगा, फिर इसमें हम पानी डाल देंगे। तो पानी को डालकर इसको मिक्स कर लेंगे। तो हल्का हल्का सूखा लग रहा है, पानी को डालकर इसको हम मिक्स करेंगे। तो एकदम सूखा भी नहीं रखना है आपको। अगर एकदम सूखा रखेंगे तो आप उसको तलने के लिए डालेंगे तो उसमें सारे मसाले अच्छे से चिपकेंगे नहीं, तो अच्छे से तल नहीं जाएगा, एकदम अच्छे से बनेगा नहीं आपका। तो थोड़ा गीला आप इसको बनाइएगा ताकि सारे मसाले इसमें चिपक जाएं, अच्छे से लग जाएं। तो बहुत लोग एकदम सूखा ही रखते हैं तो वो इतना अच्छा नहीं बनता है, तो आपको गीला ही रखना है कुछ। तो आपको एकदम ज़्यादा गीला भी नहीं रखना है, ना ज़्यादा सूखा रखना है। तो ये थोड़ा कम लग रहा है बेसन, इसमें हम डाल देते हैं। तो जो बचा हुआ था इसको हम डाल देंगे। तो एक चम्मच हम और ले लेते हैं। तो ये लगभग चार चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है। तो चार चम्मच मैंने बेसन इसमें डाल दिया है। तो आपको जितना बनाना है उसी हिसाब से आप बेसन और चावल के आटे को डाल सकते हैं। एक चम्मच चावल का आटा और डाल देते हैं। तो मैंने चार चम्मच बेसन डाला है और तीन चम्मच मैंने चावल का आटा डाला है। तो इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो ये सूखा लग रहा है, इसमें हम पानी डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैंने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। इतना ही गीला आपको रखना है। तो सारे मसाले देखिए अच्छे से इसमें मिक्स हो गए हैं और बेसन और चावल का आटा भी अच्छे से मिक्स हो गया। तो आपको हम दिखाते हैं, इतना ही आपको गीला रखना है। तो ये बहुत ही अच्छा बनता है। आप इस तरीके से एक बार बनाइएगा, बहुत ही अच्छा बनेगा आपका। तो अब हम कढ़ाई रख दिए हैं गर्म होने के लिए, इसमें डाल देते हैं रिफाइंड ऑयल। तो इसको डालकर हम कुछ देर गर्म होने जाने देते हैं। गर्म हो जाने के बाद हम इसमें तलेंगे मूंगफली दाना को। तो अब तेल गर्म हो गया है, इसको हम डाल देते हैं मसाला मूंगफली दाना जो है। तो इसमें सारे अच्छे से लग गए हैं। तो अपने हाथों से इसमें हम डाल रहे हैं, बहुत ही अच्छे से हाथों से अच्छे से इसमें डाल जाता है। तो आप हाथों से ही डालिए तो ज़्यादा अच्छा रहता है, एकदम अच्छे से। देखिए जितना उसमें आ सके उतना ही डालिएगा, ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो सारे एक में चिपक जाएंगे। और उसको डालते वक्त बस तुरंत आपको हिलाते रहना है ताकि ये सारा छूट जाए जो थोड़ा बहुत चिपका हुआ है। तो अगर आप सोच रहे होंगे कि ये हम डालेंगे तो एक में चिपक ना जाए, छूटे ना, तो ऐसा नहीं होगा, आपका बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं, अच्छे से ये बनेगा। तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, बस इसको बराबर चलाते रहिएगा, हिलाते रहिएगा ताकि ये सब सारा जो है चिपका हुआ वो छूट जाएगा। तो देखिए सारा देखिए छूट गया एकदम अच्छे से। तो जो एक दो चिपके हुए हैं उसको आपको ऐसे छुड़ा लेना है। तो बहुत ही अच्छा ये बनकर तैयार होता है, एकदम बाज़ार जैसा बनता है, बहुत ही अच्छा है। आप इस तरीके से एक बार बनाएंगे तो एकदम बाज़ार वाला लगेगा। तो देखिए सारा ये हो गया, अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो कितना बढ़िया ये बन के तैयार है।
तो इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो सारी मूंगफली दाने को हम अच्छे से निकाल लेंगे। तो बहुत ही आसानी से बन गया है, ज़्यादा कुछ झंझट भी नहीं करना होता है। अगर आप सोच रहे हैं कि ये कैसे बनेगा इतनी जल्दी, तो आप देखिए कितना बढ़िया से बन गया। मैंने पहली बार इसको बनाया है और अच्छे से बन गया है। तो मुझे भी बिलीव नहीं हो रहा था कि अच्छे से मुझसे बनेगा या नहीं बनेगा, लेकिन देखिए कितना बढ़िया ये बन गया है। तो आप भी इस तरीके से बनाइएगा, बिल्कुल भी डरिएगा नहीं कि ये चिपक जाएगा या कुछ ऐसा होगा, तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा। तो देखिए दूसरा वाला भी हम डाल देते हैं। तो इसको भी डालकर हम फिर इसको हिलाकर चला देंगे थोड़ा सा, ताकि ये छूट जाए। तो आपको ज़्यादा देर के बाद अगर आप चलाएंगे इसको तो सारा ये चिपका रहेगा। तुरंत आपको इसको चलाते रहना ऐसे बराबर, और ये गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाए तब तक इसको आपको बराबर चलाते रहना है। तो सारा देखिए अच्छे से छूट गया है। अब कुछ देर इसको और हो जाने देते हैं, उसके बाद हम इसे भी निकाल लेंगे। तो अब ये हो गया, इसको हम निकाल लेते हैं। तो कितना बढ़िया ये देखिए बन गया है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है, एकदम बाज़ार जैसा बन के तैयार है। तो इस तरीके से आप एक बार अपने घर पे बनाकर ज़रूर खाइएगा। अगर आपको रेसिपी ये पसंद आती है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये कैसा लगा। तो इसको गर्मा गर्म आप चाय के साथ खा सकते हैं, या ऐसे आपका मन करे कुछ टेस्टी चटपटी चीज़ें खाने का तो आप ऐसे भी खा सकते हैं इसको। तो सारे मैंने बनाकर निकाल लिया है। तो एक मैंने बाउल लिया है, अब इसी में हम इसको डाल देंगे। तो अब हम इस बाउल में इसको डाल देते हैं। तो देखिए कितना क्रंची बना है, एकदम बढ़िया। तो आप इसको गर्मा गर्म खाइए और सबको खिलाइए बनाकर। तो अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला, काला नमक और मिर्च पाउडर। तो इन सारी चीज़ों को इसमें हम डाल देते हैं। तो बाद में डालने से थोड़ा और ये चटपटा रहता है, तो थोड़ा सा आप बाद में इसको मिला दीजिए। अब सारे मूंगफली दाने को हम अच्छे से मिला लेंगे। तो आपको ऐसे ही मिला लेना है जैसे हम कर रहे हैं। तो ये मसाला मूंगफली दाना बहुत ही बढ़िया लगेगा ऐसे ही मसाला इसे ऊपर से डालने से। तो सारे मसाले को हम अच्छे से चम्मच ले लेंगे, उसी से मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो ये देखिए बढ़िया सा मिक्स हो गया है। तो ये बनकर तैयार है खाने के लिए, एकदम चटपटी मूंगफली दाने की नमकीन। तो देखिए तोड़ के आपको दिखाते हैं कितना अच्छे से ये हो गया, एकदम कुरकुरा बना है।
तो सारे मूंगफली दाने ऐसे ही बनाइएगा आप अपने घर पे, एकदम क्रंची कुरकुरा बहुत ही tasty. तो इसको हम स्टोर करके कुछ दिनों के लिए रख सकते हैं अपने घर पे, आपको जब भी मन करे तो आप खा सकते हैं इसको। तो एक मैंने कांच का जार लिया है, इसमें हम डाल देते हैं। तो सारे मूंगफली दानों को हम इसमें डाल देंगे और कुछ दिन के लिए आप इसको रख सकते हैं, कभी भी खा सकते हैं इसको। तो सारे मूंगफली दाना मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको हम बंद कर देंगे और बंद करके आप इसको जब भी मन करे चाय के साथ खाने का तो आप चाय के साथ खा सकते हैं, या ऐसे मन करे खाने का तो आप खा सकते हैं इसको कभी भी। तो इसको आप ट्राई एक बार ज़रूर करिएगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा ये रेसिपी। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।